हर्याना विधानसवा द्यक्ष की बड़ी गोशना 20,000 LED लाइटों से रोशन होगा पंचकुला हर्याना विधानसवा द्यक्ष ज्यानचंद गुपता ने कहा की आने वाले 10 दिनों में पूरे पंचकुला के लिए एक व्यापक स्थाई संचालन प्रक्रिया SOP तेयार किया जाएगा जिसका उदेशी पंचकुला के सभी छेत्रों में व्यापक ग्रीनरी को सुनिशित कर उसे बनाए रखना है साथ ही यह भी सुनिशित करना है कि कहीं किसी मोड पर कोई ब्लाइंड कॉर्णर ना रहे इसके अलावा 20,000 LED लाइटे भी मन्जूर की गई है और जल्दी यह लाइटे पूरे पंचकुला में लगाई जाएंगी उन्होंने सेक्टर 23 पंचकुला में नेताजी सुभाद चंदर बोस सामुदाई केंदर में आयो जित जनता दरबार कारिकरम के दोरान कुछ निवासियों द्वारा घरों के बाहर अवैद बार लगाने के संबंद में उठाई गई समस्याओं के जवाब में बोलते हुए आज ही है जानकारी पी जनता दरबार में उन्होंने लोगों के साथ सक्रियरूट से जुड़े और उन्होंने पंचकुला विधान सवा छेतर के सेक्टर 21 से सेक्टर 32 तक के निवासियों द्वारा लाई गई 55 शिकायतों को ध्यान पूर्वक स्थुना बादिकारियों को निप्ताने के आदेश दिये कारिक्रम में मेयर कुल्भूशन गोयल, उपायुक्त डॉक्तर प्रेंका सोनी नगर्णिगम आयुक्तों सचिन गुप्ता, पुलिस उपायुक्तों सुमेर प्रताप सिंग, अतिरिक्त उपायुक्तों वडचा खंग्वाल, स्डेम पंचुकुला ममता शर्मा, सिटी मजिस्ट्रेट राजेश पूनिया और जिलाप्रशासन के अन्याधिकारी उपस्तित स्टील्ड प्लस चार मंजिला इमारत से सम्मंदित एक शिकायत के जवाब में उन्होंने शिकायत करता को, वह सक्रिय रूप से उनके हितों की वकालत कर रहे हैं, उन्होंने बताया कि इस सम्मंद में गठित समीती की रिपोर्ट के अनुसार सरकारंतिम निर्णे लेगी, सम लिया एक रोटीन प्रोसेस हैं और यह शायद पांचमा जनता दरवार आज हमने गूर्ड की है, जनता दरवार का मकसद है कि हम जनता के दरवार में जांगर के, उनकी समस्चाओं को सुने और उनका जल्दी से जल्दी समधार करें, आज के इस जनता दरवार के अंदर स्मस्दाइं जो हैं इस फलर्स के अकारण जो स्मस्दाइं फैदा रही है जमीन का गठा हुआि और है अपने संस्थाइं पैदा हुई है और उसके साथ – ALLchte समस्दाइं और उसके साथ. आय वह व्यक्ति-गद्र. सरकारी भी के ऊपरस और पॉल एकर लेत नहीं के आएरा. ID की समस्या है वी पे यल काड की समस्या है यह बहुत सारी समस्या है आज यहां इसमें आई है मैंने सबीय अदिकार्य को से कहा है कि एक माह के अंदर यह सभी समस्याओं का समधा होना चाहिए अगर नहीं होता तो उसका कारण बदा लगना चाहिए कि इसके क्यों नहीं हुआ इसकी हमने कहा है कि 5 सितंबर फिर से द्वारा यह जो हमादिकारियों के साथ है और एक एक समस्या कोंसी समस्या का समधार हो गया कोंसी का समधार नहीं हुआ है नहीं हुआ तब क्यों नहीं हुआ है और उसके अगर कभी अरचन है सरकारी अरचन है उसको हम दूर प्रवा करेंगे जन समस्या का समधार करने का हम प्रयास करेंगे बहुत सारे लोगों की जो विश्तिकत समस्या हैं तो नहीं कहा है कि उसको कह प्रवाइक दूजिन के अंदर क्या एक सब्दा के अंदर यह सबस्दा का सब्सक्राइब और लाइफ पॉइंट्स पे भीगारिया जुके सब्सक्राइब इस प्रचाच होने जुरूरी है कि ऐसे लोगत ने जो बाहर से समझी पार यह बिलकुल एक बहुत एहम मुद्दा ज अधिया जहां पर लेड़ी फड़ी वाले आ रहे हैं यह मार्केट के अंदर बैकर्स आ रहे हैं तोंके उपर आ रहे हैं कि चांच होनी चाहिए और जो भी कोई व्यक्ति संदिग्द है उसकी जो वैरिफिकेशन है जो मस्ठ होनी चाहिए ताकि कोई भी ऐस जो है या कोई प्रदेश की हमारे इस पंचकुला शहर की शान्ती वस्ता को भांग ना करते हैं